Tip five of using pandas like a pro. ये फंक्शन हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके अंदर हम इटरेट कर रहे हैं रोज़ के ऊपर और ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या पैसेंजर्स ग्रेटर देन सिक्स हैं और फिर हम उसको एक कॉलम में सेव कर रहे हैं ट्रू और फॉल्स लिखते हुए। ये बहुत ही ज़्यादा बिगिनर लेवल की चीज़ है। इसकी बजाय हम वेक्टराइजेशन के थ्रू भी कर सकते हैं। सिंपल हम क्या करेंगे, हम ये कर देंगे कि रिज़ल्ट में सेव करा देंगे और पैसेंजर का एक कॉलम लेंगे जो हम काम कर रहे थे उसके ऊपर। इंस्टेड ऑफ ये हम पूरा इटरेशन रोज़ के ऊपर कराने की बजाय हम वेक्टराइजेशन का फंक्शन लिखेंगे और उसको सिंपल ये कह देंगे कि पैसेंजर ग्रेटर देन सिक्स है और जब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो हमारे पास जो रिजल्ट्स आएंगे उसमें हमारे पास रिजल्ट्स एग्जैक्टली वही आ रहे हैं जो हमारे पास आने चाहिए थे।